बिग बॉस के कंटेस्टेंट रही और काटा लगा गर्ल शेफाली जरीवाला नजर आने वाली है अपने एक न्यू वेब सिरीज के साथ जो की सुनि लाइफ एंटेटेंडिमेंट चैनल पे बहुत जल्दी ही आने वाला है क्या है इसकी पूरी डिटेल्स आये नजडा थे इ आपके साथ आपकी दोस और इशो की पोस्ट अपको बता दू कि बिग बॉस के हाउस में जब शेफाली जरीवाला ने एंट्री लिया था कंटेस्टेंट के रूप में लोगों ने बेहत पसंद किया था और लोग इंतजार कर रहे थी कब घड़ी आएगी कि शेफाली अप अपने एक नए अंदाज के साथ एक न्यू वेब सिरीज में नजर आने वाली है जिस बात की जानकारी उपन कर दी गई है शोनिली वेटिटेंटमेंट चैनल के जरिये से और तो और मैं आपको यह और चिसके बार में इंफर्म कर दू कि यह जो वेब सिरीज है इसका नाम ह और में तो अपर मिल चुका है कुछ उसके लिए लेकि शेफाली इस चिसको मना कर चुकी थी लेकिन जाब इंटर्व्यू के दौरा है यह ना कर तो उसके बाती यह जो बिए गर पर पर हूं वे क्यों किसी शो के लिए ना करो मुझे जो भी आएका में हर वो काम करने को रि और यही स्टेटमेंट के वज़े से शायर जब लोगों को यह पता चला कि शेफाली जरीवाला को अगर कुछ काम मिलेगा तो definitely she will work for it इस बार अपने फैंस के डिमांड पे और मेकर्स के डिमांड पे फैशन श्रेट यह OTT प्लाटफूम पे जो रिलीज होने वाला है एक सीरीज है इस पे शेफाली जरीवाला को भी शामिल किया गया है बहुत जल्दी ही बड़े-पर्दे पे शेफाली जरीवाला अपने अक्टिंग के जरीए से लोगों को एंटि तेन करते वहें नजर आने वाली है जिसबात का इंतजार इनके सारे फैंस को था जिस बात का इंतजार इनके चाहने वालों का था कि Hyundai एक नए अंदास के साथ जहां पर उन्हों यह कहा था कि मैं हमेशा थे चाहता है ख़गी उसे घर पर बढ़ा है नहीं है मैं हमेशा चाहता हूँ कि मेरी वाइफ काम करे और उसको जो अच्छा लगता है वो करे एंड फाइनली जब उसको ऑपोर्शिटी मिला है उससे ज़्यादा खुशी मुझे हो रही है और मेरी चेहरे पे आप सभी को दिख रहा होगा विल मैं आप से जाना चाहूंगे क्या आपका रियाक्शन कैसा है क्योंकि काटा लगा ये सौंग के बाद से शेफाली का जो स्टार्डम था वो एक अलगे लेबल पर था लेकिन उसके बाद से किसी रिजन से वो फिर से इस इस इंड़स्ट्री में दिखी नहीं इतनी लेकिन आप जो वह फिर से वापसी कर रही है इस पर आपका क्या रियाक्शन है आप क्या कहना चाहेंगे हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा फिलाक लिए बस इतना है और खबरों के लिए आप देखते रहें फिफा फूर्स